दोस्तों, आज मैंने तैयार किए हैं सोमवार के व्रत के लिए बहुत ही क्रिस्पी साबूदाने के बड़े। इन बड़ों को बनाने के लिए आपको साबूदानों को ना ही भिगोना पड़ता है और ना ही आलूओं को उबालना पड़ता है। बहुत जल्दी ये बनके तैयार हो जाते हैं। चलिए आज की स्पेशल रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। बड़े बनाने के लिए मैंने लिए हैं दो कप छोटे साइज़ के साबूदाने और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर एक कप मूंगफली दाना लिया है। दोनों को पैन में डालकर हमें लगभग 10 मिनट तक लो फ्लेम पे अच्छे से भूनना है। साबूदाने और मूंगफली दोनों हमारी अच्छे से भून चुकी है। गैस को कर दूँगी मैं बंद और इन दोनों चीज़ों को हमें गरम-गरम ही एक ग्राइंडिंग जार में डालकर पीस लेना है। गरम-गरम पीसने से क्या होगा कि सारी चीज़ें अच्छे से पीस जाएँगी। तो ये डाल दिया मैंने इनको जार में और कर दूँगी ग्राइंड। ग्राइंड करने के बाद पाउडर को निकाल लिया है एक बड़े से बाउल में और सारे मिक्सचर को मैं बाउल में ही डाल दूँगी। बाउल को रख दूँगी साइड में और यहाँ पर ये जो ग्राइंडिंग जार है इसी का हम इस्तेमाल कर लेंगे। जार में डालेंगे तीन हरी मिर्च, साथ ही साथ हरा धनिया डाल देते हैं। और अब मैं इसमें दो बड़े साइज़ के कच्चे आलू को काट के डाल रही हूँ। ध्यान रखना है कि उबले हुए आलू इस्तेमाल नहीं करने हैं, कच्चे आलू ही लेने हैं। अच्छे से सारी चीज़ों को पीस लेना है। पीसने के बाद पिसे हुए आलू को हम पिसे हुए साबूदाना और मूंगफली में मिला देंगे। इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि आलू जो है पानी छोड़ देता है, जिसकी वजह से ये अच्छे से गीला भी हो जाता है। अब डाल दूँगी एक चम्मच व्रत वाला नमक। सारी चीज़ों को हमें हाथ से अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेना है। यहाँ पर ये जो मिक्सचर है हल्का सा गुनगुना है तो अच्छे से ये फूल भी जाएगा। मिलाने के बाद अब मैं इसको पाँच मिनट के लिए रख देती हूँ फूलने के लिए। यहाँ पर हमारा ये जो मिक्सचर है अच्छे से फूल गया है। मैं इसका टेक्सचर आपको चेक करा देती हूँ। ये देखिए अच्छे से ये ड्राई हो गया है। अब हमें इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। तो बस मिक्सचर में से हम पोर्शन ले लेंगे और दबाते हुए घुमाते हुए इसका गोल गोल बड़ा बना के तैयार करके रख लेते हैं कुछ इस तरीके से। अच्छे से आप इसके जो किनारे हैं इसको भी दबा दीजिए। ये मैंने एक बड़ा आपको बना के दिखा दिया है। तो बस सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके मैं सारे बड़े बना के रख लेती हूँ। ये यहाँ पर सारे बड़े बन गए हैं। अब मैं जा रही हूँ इनको फ्राई करने के लिए। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। गरम गरम तेल में इन बड़ों को हमें डाल देना है। अभी हम इनको नहीं छुएंगे। जब ये अच्छे से नीचे से तल जाएँगे तो इनको हम पलटेंगे और उल्टा पलटी करते हुए अच्छे से तल लेंगे। ये हमारे हो गए हैं बड़े तल के तैयार। कलर भी देखिए कितना बेहतरीन आ गया है। तो इनको निकाल कर मैं रख लूँगी बाहर। मैं आपको एक बड़ा चेक करा के दिखा देती हूँ। देखिए कितना ज़्यादा कुरकुरा बना है, अंदर से भी ये अच्छे से सिक गया है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है और बहुत ही बढ़िया साबूदाने का बड़ा बनके तैयार हुआ है।
दोस्तों, ये रही यहाँ पर व्रत की प्लेट। यहाँ पर मैंने इसमें रखा है दही और साथ ही साथ रखा है फ्रूट। इसको आप आज ही ट्राई करें। आइडिया कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ।